मैच नंबर सत्तावन, लेकिन उससे पहले अब तक छप्पन जो मैच हुए हैं, कल के मैच में भाई डेढ़ करोड़ रुपए का सीधा सीधा शॉट लगा दिया, सीधा सीधा डेढ़ करोड़ का शॉट मारा है कल। आपको मैंने कुछ चीजें बताई थी वीडियो में ही, अगर आप वीडियो देखते हैं ना तो मैं आपको इस बात की गारंटी दे सकता हूं कि आपने अपना लाइफ टाइम लॉस कवर करके अगली पूरी लाइफ के लिए, मतलब जितने आप जिंदा रहोगे ना, अगर आप सेंसिबली खेलोगे तो आपने पूरा बजट बना लिया, चाहे हर दिन हार जाओ अगले अपनी पूरी जिंदगी। इन छप्पन मैचेस में इतना कमा के दिया है, इतना कमा के दिया है, किसी ने सोची ना होगी। कल मैंने आपको क्या बताया था, अक्षर पटेल को टीम में ले लो, क्रिस्टियन स्टब्स को ले लो, कुलदीप यादव को रख लो, इधर से सैंडी वैंडी जितने भी, चलो फैंटेसी को साइड रखो पहले तो, फैंटेसी में इतनी कभी-कभी ऐसे भी हो जाता है कि भाई सामने वाले की भी वही टीम थी, क्लैश हो गया, लेकिन ट्रेडिंग बता दो कौन सी टीम जिताई थी मैंने, कौन सी टीम जिताई थी, और उसका रीजन दिया था बकायदा, ये नहीं कहा कि यार दिल्ली जीत जाएगी, हर रीजन समझाया था कि दिल्ली क्यों जीतेगी इस मैच को। मजा आया नहीं आया? ट्रेडिंग करी थी नहीं करी तो पछता लो थोड़ा सा, क्योंकि वो मैच ऐसा था कि आप लाइफ टाइम वाला लॉस कवर कर लेते, क्योंकि पूरी मार्केट राजस्थान को जिता रही थी। अब आज मैच होने वाला है दो ऐसी टीमों के बीच जिनमें से किसी को भी दो पॉइंट मिले टेबल हिलने वाली है, मतलब पॉइंट्स टेबल हिलने वाली है। एक तरफ पैट कमिंस के सनराइजर्स हैदराबाद जो रिसेंटली अपना मैच अभी हार के आए हैं मुंबई इंडियंस के खिलाफ अच्छी पोजीशन से, और दूसरी तरफ है एलएसजी लखनऊ सुपर जायंट्स जो भी कुछ खास करके नहीं आए हैं पिछले मैच में, ये भी केकेआर से हार के आए हैं और दोनों ही टीमें हार के आई है। मतलब आज एक बात पक्की हो गई कि कोई एक जीतेगा और दो पॉइंट अपने नाम कर लेगा। लेकिन हैदराबाद के लिए एक अच्छी, बहुत ही अच्छी खबर क्या है कि इनका जो मैच है वो है इनके home ground Rajiv Gandhi international stadium पे। ये वही स्टेडियम है जहां पे आप अमूमन तौर पे 200 से नीचे रन बनते हुए देखते ही नहीं है। यहाँ पे 200, 277 ऐसे ऐसे स्कोर बनने लगे हैं। मतलब समझ गए ना आप, आज के मैच में हम लोग फिर से देखो आईपीएल के जितने भी मैचेस अभी तक चले हैं हमने बहुत कमाया, कुछ में हारे भी है और मेरे को कोई शर्म नहीं आती हार एक्सेप्ट करने में। लेकिन आप सोचो छप्पन में से अगर हम चार पांच भी हार गए, चलो छह हार गए, पचास मैच में जीते हैं और पचास मैच में कितना कमाया जरा कमेंट्स में बता देना। उन लोगों से मेरी खास शिकायत है जो लाइक और कमेंट कम करते हैं, क्यों भाई, क्यों करते हो ऐसा? मतलब मैं आपसे सिर्फ इसलिए जुड़ा हूं कि आपने पैसा जीतना और निकल जाना है, नहीं ना। तो लाइक और कमेंट करते रहिए। और अब हम एक बार नजर मार लेते हैं पॉइंट्स टेबल पे क्या चल रहा है। देखो दिल्ली पहुंच गई है धीरे धीरे छोटे छोटे कदमों के साथ पांचवी पोजीशन पे लखनऊ सुपर जायंट्स को पीछे करके। अब लखनऊ के पास ग्यारह मैच में छह जीत है, पांच हार है और बारह पॉइंट्स इनके साथ है। वहीं दिल्ली के पास बारह में से छह जीत हो गई, छह हार हो गई। अब पर दिल्ली के पास क्या है, दो मैच बचे हैं, दोनों जीतने। लेकिन लखनऊ के पास क्या है, लखनऊ को तीन मैचेस में से कोई दो मैच जीतने जरूरी है इनके लिए। डू और डाई अभी शुरू नहीं हुआ है लेकिन हो जाएगा। पर एक और चीज आती है सनराइजर्स हैदराबाद की गेम। सनराइजर्स हैदराबाद भी ग्यारह में छह जीत पाई है, लेकिन इनका नेट रन रेट जो है वो काफी बेहतर है मुकाबले से दिल्ली और लखनऊ के। लेकिन आज जो मैच होगा वो होगा फोर्थ वर्सेस सिक्स पोजीशन के बीच में, मतलब सनराइजर्स हैदराबाद और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच में ये मैच खेला जाने वाला है। अब इसमें क्या होगा, अब मैं बता दूं सनराइजर्स हैदराबाद के पास तीन मैचेस बचे हुए हैं, दो जीतने हैं। एलएसजी की भी सेम इक्वेशन है। अब जब सेम इक्वेशन 12-12 पे आप देखिए चार पॉइंट चार टीमें एंड कर रही है और दिल्ली ने पिछले मैच में राजस्थान को हराया है, तो बड़ी बात होती है। अब यहां से ये मैच हर टीम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट मैचेस में से गिना जाएगा, क्योंकि सनराइजर्स चाहेगी एलएसजी को हराना, एलएसजी चाहेगी सनराइजर्स को हराना। तो अब एक चीज क्लियर हो गई है कि ये बहुत ही बड़ा मैच होने वाला है, और जब बड़ा मैच होता है ना तो बोथ साइड प्रॉफिट होता है, मतलब कोई जीते कोई हारे, हम पैसा कमा के जाएंगे। कैसे बताऊंगा धीरे धीरे वीडियो में। अभी मैंने सभी अपने चाहने वालों, अपने प्यार करने वालों, अपने भाइयों से बोला है कि कृपया करके वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट कर दीजिए। देखो पहले तो उनको कांग्रेट्स जिन्होंने अभी आते ही लाइक करके तीन सौ रुपए जीत लिए, है ना मजे की बात कि आप आए, आपने वीडियो को लाइक करा और आपके खाते में पहुंच जाएंगे तीन सौ रुपए की धनराशि। वहीं अगर आप देखेंगे, अगर आपका होता है बेस्ट कमेंट तो हजार रुपए मिलते हैं, और एक ऐसा सवाल जिसमें आपको मिलते हैं तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए की धनराशि, जो सबसे मजे की और सबसे अच्छी बात है। एक सवाल तीन विनर्स, नाइंसाफी तो नहीं है, बड़े मजे की बात है। वीडियो में कभी भी पूछ सकता हूं, उसका जवाब देने पे आपके खाते में पहुंच जाएगी ये धनराशि। और अब हम चलते हैं आगे की तरफ, किस तरफ? टेलीग्राम चैनल की तरफ। देखो कल हमने बहुत कमा लिया, अब कल को कल में छोड़ दीजिए, अब हमें करनी है आज की बात। आज बड़ा मैच है, एलएसजी का मैच है, एसआरएच से है। अब यहां पे क्या होगा, स्मॉल लीग टीम में फाइनल में टॉस के बाद हंड्रेड परसेंट एक या दो प्लेयर का चेंज होगा। हंड्रेड परसेंट मेरी फाइनल टीम में कोई ना कोई चेंज होने के चांसेस, एटलीस्ट नाइंटी परसेंट तो मैं कह ही सकता हूं। जब टीम बनाऊंगा तब उस बारे में और बात करूंगा। प्लस पर्सनल गाइडेंस और डेली फ्री गिवअवे कहां मिलते हैं? सिर्फ Fantasy Counsel के टेलीग्राम चैनल पे, और कहीं नहीं, सिर्फ एफसी के टेलीग्राम चैनल पे। अब इसका लिंक कहां मिलता है, जरा उस पर भी नजर मारनी पड़ेगी। इसका जो लिंक है वो मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में इस वीडियो के साथ ही साथ मैंने कमेंट सेक्शन में भी पिन कर रखा है। जो वीडियो आप देख रहे हैं उसके कमेंट सेक्शन में जाइए, पिन कमेंट में से लिंक उठाइए और ज्वाइन कर लीजिए हमारा टेलीग्राम चैनल, और फिर देखिए क्या होती है विनिंग्स। असली मायने में जो विनिंग्स होती है ना, कोई अगर दिखा रहा है असलियत में तो वो मैं ही हूं, गारंटी बोलता हूं, मुंह पे बोलता हूं, ठीक है। तो अपने यार दोस्तों में भी शेयर करें। अब हम बात करते हैं स्टेडियम की। देखो हैदराबाद में मैच होने वाला है, ये अब एक महज एक औपचारिकता रह गई है कि एवरेज स्कोर इतना होता है, ब्ला ब्ला ब्ला, ये खत्म हो गया। आपको क्या ध्यान रखना है, चौहत्तर में से उनतालीस बार चेज हुआ है, चौंतीस बार डिफेंड हुआ है। आपको इस चीज पे ज्यादा फोकस करना है। अब आप देखिए एबव वन नाइनटी यहाँ पे सोलह से ज्यादा बार बना है, समझ गए। पिछले तीन मैचेस देखना, बहुत ध्यान से सुनना है, ये चीजें आपकी टीम बनाने में बड़ी हेल्प करती है। देखो पिछले मैच में सनराइजर्स हैदराबाद दो सौ एक रन बनाई थी तीन विकेट के नुकसान पे, आरआर दो सौ रन बनाई थी सात विकेट के नुकसान पे। एक रन से ये मैच डिफेंड हुआ था, सिर्फ एक रन से। फिर भी अभी आपको सुनते जाना है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज आएंगी।
दस विकेट गिरे और दस के दस पेसर्स को मिले, मतलब 401 रन बने, 140, अ, 240 गेंदें फेंकी गई और विकेट गिरते हैं 10, 10 के 10 फास्टर को, स्पिनर को सिंगल विकेट नहीं मिला था इस मैदान पे, मतलब स्पिनर के लिए यहाँ पे कुछ है नहीं। अभी फिर जब आप आगे देखेंगे हैरान हो जाएंगे। आरसीबी 206, SRH 171 पे 8, डिफेंड हुआ है दोबारा, मतलब दो बार यहाँ पे डिफेंड हो चुका है। आरसीबी के 206 के मुकाबले सनराइजर्स हैदराबाद 171 पे 8 विकेट। विकेट गिरते हैं 15, पूरे मैच में 15 विकेट गिरते हैं और जिसमें 9 विकेट पेसर्स लेके जाते हैं और 6 विकेट लेके जाते हैं स्पिनर्स। तो यहाँ पे थोड़ी इक्वेशन चेंज हो गई, आपने नोटिस करा होगा कि सेकंड इनिंग में स्पिनर को ज्यादा विकेट मिल रहे हैं। अब ये वाला मैच देखिए, सीएसके बनाती है 165 और SRH 166 रन बना देती है 18.1 ओवर में। 5 विकेट लेके जाते हैं पेसर्स, 4 विकेट लेके जाते हैं स्पिनर्स और गिरते हैं 9 विकेट, पर रन भी ज्यादा नहीं बनते। अब हम यहां से देख के एक बात को एस्टेब्लिश कर सकते हैं कि ये विकेट थोड़ा स्लो होता जा रहा है, मतलब अब ये वो विकेट नहीं रही जो हम जाना करते थे। ये अभी भी, हालांकि अगर मैं पिछले मैच को उठाऊं, बैटिंग प्लस पेसर्स की विकेट है, तो मतलब जब हम टीम बनाएंगे तो बैट्समैन और पेसर्स को अपनी टीम में ज्यादा रखेंगे। ये बातें समझने की होती है, जो समझ गया वो कमा गया, जो नहीं समझा उसे समझाने के लिए मैं हूं, डरने वाली बात नहीं है। लाइनअप्स की बात करते हैं। लखनऊ सुपर जायंट्स में अगर आप देखेंगे तो केएल राहुल, मार्कस स्टोइनिस, इन्होंने कुलकर्णी जी से ओपन कराना शुरू करा, मुझे नहीं पता क्यों करा, लेकिन बहुत गलत डिसीजन था इनका। दीपक हुड्डा है, निकोलस पूरन है, एश्टन टर्नर को इन्होंने अपनी टीम में ले लिया है और क्या सोच के लिया है मैं समझ नहीं पा रहा हूं। आयुष बदोनी, क्रुनल पांड्या, रवि बिश्नोई, मोहसिन खान, लेकिन देखना होगा कि क्या ये आज खेलेंगे। पिछले मैच में इनका सर जमीन पे लग गया और सर जमीन हो गए जद्दोजहद में भाई साहब चले गए बाहर स्टेडियम से, क्योंकि इन्हें मिला फिर कंकशन सब्स्टिट्यूट। युद्धवीर आ गए थे भाई साहब हमारे। नवीन उल हक और यश ठाकुर, जितना ये खुश है उतना ये रन खाता है भाई, बहुत रन खाता है। एक बार एलएसजी की हम परफॉर्मेंस देखते हैं कि कैसा खेल रही है ये टीम लखनऊ सुपर जायंट्स की। आप देखिए कि शुरुआत इनकी बहुत अच्छी हुई, इन्होंने पहले 5 में से 3 मैच जीत लिए थे। और एक चीज का ध्यान रखना है, आप देखिए इसमें सनराइजर्स हैदराबाद से इनका अभी तक कोई मैच नहीं है, पहला मैच होगा। केकेआर से हारे, सीएसके से जीते 2 बार, आरआर से हारे, एमआई से जीते, केकेआर से हार गए, और दोनों बार ये केकेआर से हार के आई है एलएसजी की टीम। तो कहीं ना कहीं दिक्कत हो रही है और सबसे बड़ी दिक्कत है इनके बॉलिंग लाइनअप में। अब आपको कुछ चीजें और समझनी है इनकी परफॉर्मेंस। देखो राहुल अट्ठावन पंद्रह बीस तैंतीस उनतालीस उनतालीस बयासी सोलह छिहत्तर अट्ठाईस, पिछले मैच में ताबड़तोड़ 25 रन, 9 रन पे आउट हुए कुलकर्णी, उससे पहले 0 रन। मेरे अभी तक पल्ले नहीं पड़ रहा है कि क्यों ओपनिंग कुलकर्णी से कराई जा रही है, जब सब अच्छा चल रहा था तो क्यों फेर बदल। स्टोइनिस 3 19 24, अब यहां से बॉलिंग करानी शुरू करते हैं, 1 विकेट अट्ठावन में, 8 रन 0 विकेट, 10 रन 8 रन 1 विकेट, 124 रन नाबाद, अ, 0 विकेट, Zero wicket, sorry zero run एक विकेट, बासठ रन एक विकेट, छत्तीस रन विकेटलेस। मार्कस स्टोइनिस एक ऐसा प्लेयर है जो बहुत ही अच्छा ऑलराउंडर है और इसका सही यूज लिया जा रहा है सही मायनों में। अगर मैं आपको बताऊं, दीपक हुड्डा को देखिए, छब्बीस दस आठ सत्रह पचास अट्ठारह पांच रन। दीपक हुड्डा का बल्ला तो भाई एक मैच में चला था, उसके बाद तो इस बंदे ने हद ही कर दी, इतनी गंदी बैटिंग कर रहा है। पूरन चौसठ बयालीस चालीस बत्तीस जीरो, शुरुआत बड़ी बढ़िया हुई, पैंतालीस तेईस, अब डाउनफॉल आ गया, दस चौदह ग्यारह, पिछले दो मैचेस से तो मैं ही कह रहा था फ्लॉप होगा और फ्लॉप ही हुआ है। आयुष बदोनी एक रन जीरो विकेट आठ रन। अब यहाँ पे देखिए पांच रन सोलह रन, आयुष बदोनी सॉरी अठारह छह पंद्रह, ये भी नहीं चल रहा है। लेकिन एश्टन टर्नर को दो मैच खिलाए, दोनों में फ्लॉप, सिर्फ दो मैच मिला के इक्कीस रन का योगदान। कुछ फायदा थोड़ी ना एश्टन टर्नर को यहाँ आईपीएल में खिला के। एश्टन टर्नर को खेलने दो पर स्कॉचर्स की तरफ से बीबीएल मैं नहीं मानता एश्टन टर्नर की बहुत ज्यादा जरूरत है आपको, वो भी डाउन द ऑर्डर, वो भी इंडिया में, क्योंकि आईपीएल का लेवल और ज्यादा बड़ा हो जाता है। Krunal Pandya तीन run zero wicket, तरतालीस run zero wicket, zero run zero wicket, दो रन तीन विकेट। अब उसके बाद जीरो जीरो दो जीरो जीरो एक, और पिछले मैच में मार खाई, विकेटलेस भी चले गए भाई साहब। फिर हम आते हैं युद्धवीर सिंह, ये इंपैक्ट प्लेयर थे, एक विकेट आती है अपनी पहली बॉल पे लिया, उसके बाद ग्यारह गेंदों में चौबीस रन खा गए। रवि बिश्नोई, इनका टूर्नामेंट बहुत खराब चल रहा है, एक जीरो जीरो एक दो जीरो एक जीरो जीरो एक एक, बहुत खराब टूर्नामेंट चल रहा है। जैसे रवि बिश्नोई को हम जानते थे अपनी रॉन्ग वन के लिए, अपनी लेग स्पिन के लिए, वैसी परफॉर्मेंस नहीं आ रही है। नवीन उल हक, इनका टूर्नामेंट ठीक ठाक है, दो विकेट जीरो विकेट दो विकेट एक विकेट एक एक, और पिछले मैच में भी तीन विकेट ले गए। मोहसिन खान इंजर्ड हो गए थे तो पता नहीं आज खेलेंगे या नहीं खेलेंगे। यश ठाकुर पिछले मैच में एक विकेट, उससे पहले एक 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 जीरो, और ऐसा कोई मैच होगा यश ठाकुर का जिसमें इन्होंने दो लिए, बस एक आप देख सकते हैं जिसमें इनके पास पंजा आ गया, बाकी सब में एक या फिर विकेटलेस। तो यश ठाकुर का टूर्नामेंट तो बहुत ही मार खाने वाला चल रहा है। मयंक यादव की इंजरी सही नहीं हो रही है, अगर ये बंदा सही होता, आप देखिए जितने मैचेस इस बंदे ने खेले हैं, दो यहां जीते हैं और एक यहां जीता है, मतलब ज्यादा जिता के ही है, ये योगदान है अपनी टीम के लिए। अब कौन, पहले मैं आपको बता देता हूं डेथ और पावर प्ले के बॉलर्स। आपको देखो पावर प्ले में मोहसिन खान अगर खेलते हैं तो नवीन उल हक के साथ बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे, यश ठाकुर के साथ, ये तीन बॉलर आते हैं। अच्छा, सामने वाली टीम में दोनों लेफ्टी है, बहुत ही गंदी कप्तानी हो रही है, मैं सच बताऊं के एल राहुल की तरफ से। दीपक हुड्डा को बॉल नहीं दी जा रही है। एक मैच में देखो दीपक हुड्डा से कहां बॉलिंग कराई गई थी, आपको दिखाता हूं, यहाँ पे एमआई के खिलाफ, और देखो दो ओवर में तेरह रन देके गया, और केकेआर के खिलाफ कराई नहीं जहां पे सारे लेफ्टी थे। तो कैप्टनसी गंदी है, कैप्टनसी फॉल्ट से ही हार रही है एलएसजी। आप यहाँ पे देखिए स्टोइनिस को पावर प्ले में दिया जाएगा, फिर डेथ में आपको ये तीन बॉलर नजर आएंगे, मिडल ओवर्स में क्रुनल पांड्या और रवि बिश्नोई अपना ओवर करा के चले जाएंगे। ये है इनकी स्ट्रेटेजी हैदराबाद के खिलाफ और हैदराबाद के मैदान पे। जरा ये स्टैट्स देखिए, बड़े काम आएंगे।
बारह मैच में चार सौ अट्ठाईस रन, अड़तीस की एवरेज रखते हैं केएल राहुल जब भी हैदराबाद के खिलाफ खेलते हैं, और इस मैदान पे इनकी छत्तीस की एवरेज है, ग्यारह मैच में दो सौ इक्यानवे रन। मार्कस स्टोइनिस आठ मैच में एक सौ छह रन, तीन विकेट अभी तक अपने नाम किए हैं। आप देखिए इस मैदान पे जब एकमात्र मैच खेले थे तो पिछली बार चालीस रन बना के गए थे। दीपक हुड्डा सात मैच में इक्यानवे रन, इस मैदान पे उन्नीस मैच एक सौ पैंसठ रन और एक विकेट भी इनके नाम पे है, क्योंकि दीपक हुड्डा ने यहाँ पे बहुत ज्यादा cricket खेली हुई है, इसलिए इस मैदान को अच्छे से जानते हैं। आठ मैच में एक सौ निन्यानवे रन, पच्चीस की एवरेज रखते हैं निकोलस पूरन द चूरन, और दो मैच में इनके सिर्फ पैंसठ रन है इस मैदान पे। लेकिन अगर ये बैटिंग विकेट हुई तो पूरन का बल्ला आपको धाड़ धाड़ बोलता हुआ नजर आएगा। एश्टन टर्नर मुझे पता नहीं आज खेलेंगे या नहीं खेलेंगे, अगर खेले तो मैं आपको बताया तो इस मैदान पे जब लास्ट टाइम आए थे तो बैटिंग नहीं मिली थी इनको। अब आप देखिए बदोनी तीन मैच में उन्नीस रन, टूर्नामेंट अच्छा नहीं चल रहा है बदोनी का, ये अट्ठारह रन मार के एक बार अपनी टीम को जिता तो गए थे लेकिन नहीं चल रहा है। देखो जो बात सच है वो सच है। बदोनी जब आए थे शुरुआत में अपने पहले मैच में ऐसी गजब इनिंग्स खेली थी कि लोग महेंद्र सिंह धोनी से कंपेयर करने लगे थे। इंडिया है, कुछ भी हो सकता है। क्रुणाल पांड्या के चौदह मैच दो सौ उनतीस रन, ग्यारह विकेट अपने नाम है। इस मैदान पे छह मैच एक सौ चौबीस रन और तीन विकेट अपने नाम कर रखे हैं। रवि बिश्नोई के छह मैच में आठ विकेट है। इस मैदान पे जब ये लास्ट टाइम उतरे थे तो विकेटलेस गए थे। तो एसआरएच के खिलाफ रिकॉर्ड्स अच्छे हैं लेकिन मैदान पे अच्छे नहीं। मोहसिन खान कभी नहीं खेले हैदराबाद के खिलाफ, ना ही इस मैदान पे। Same goes for Naveen ul Haq और same doesn't go for Yash Thakur. दो मैच में दो विकेट हैं और एक मैच में एक विकेट। अब आपको बताता हूँ देखो इनकी परेशानी क्या है। इनकी परेशानी है ये बॉलिंग लाइनअप जो बहुत मार खा रहा है, ऊपर से क्रुणाल पांड्या, ये चार बॉलर बहुत मार खा रहे हैं, ऊपर से रवि बिश्नोई, ये पांचवा भी आके मार खा रहा है। बॉलिंग की वजह से ये टीम बहुत ज्यादा परेशान है। अगर एलएसजी जीत सकती है ना तो सिर्फ चेस करते हुए जीत सकती है, डिफेंड करने का इन पे मुझे लगता भी नहीं कोई चांस है, क्योंकि जैसे ही सामने टारगेट पता लगेगा दूसरी टीम इन पे टूट पड़ेगी, वो थोड़ी टेंशन वाली बात। और अब आती है ऐसी टीम जिनका ग्राफ ऐसे चला, ऐसे चला, ऐसे चला और अब ऐसे डाउन जा रहा है। Travis Head, Abhishek Sharma opening कर रहे हैं, लेकिन अभिषेक शर्मा का बल्ला बोलना बंद कर दिया है। मयंक अग्रवाल को इन्होंने पिछले मैच में खिलाया, ठीक है, अच्छी बात है, अनमोल प्रीत सिंह की जगह खिलाया, लेकिन मैं अभी भी चाहता हूं, मैं यहाँ पे त्रिपाठी को देखना चाहता हूं। वो बंदा आके ताबड़तोड़ दस बीस रन तो मार ही देता है, ताबड़तोड़ तो मारता है। नीतीश रेड्डी है फिर इनकी टीम में, क्या रिलायबल प्लेयर मिला है। हेनरिक क्लासेन, मार्को एंसन को ये खिला रहे हैं और जब से खिला रहे हैं अपनी लगवा रहे हैं। अब्दुल समद है यहाँ पे, शहबाज अहमद है यहाँ पे, पैट कमिंस है, भुवनेश्वर कुमार और साथ ही साथ टी नटराजन। आज बहुत हाई चांसेस है, आप देख सकते हैं कि बाहर निकाला जा सकता है मार्को एंसन को और यहाँ पे फिट किया जा सकता है मार्करम को, क्योंकि इनकी बैटिंग क्लियरली स्ट्रगल कर रही है और बहुत स्ट्रगल कर रही है। तो ये चाहेंगे कि कोई एक ऐसा पिलर मिल जाए जो टीम को चला सके। अब आप देखिए, बहुत ध्यान से समझिए इस चीज को। यहाँ सीएसके पंजाब, आरसीबी, दिल्ली, इन्होंने ये जो चार मैच लगातार जीते हैं, इसमें मार्करम का योगदान मैं आपको यहाँ से दिखाना चाहूंगा। देखो मार्करम ने पचास मार दिए, मार्करम ने बयालीस मार दिए, यहाँ पे मार्करम ने बत्तीस रन मार दिए। तो कहीं ना कहीं आपको मार्करम का योगदान दिखेगा, हिडन योगदान है, क्योंकि यार इसमें एक सौ दो तो हेड के ही हो गए। तो ये चीजें इन्हें समझनी पड़ेगी। अगर ये ऐसे नहीं खेलेंगे मार्करम को लाके, ये टीम फंसेगी फंसेगी। जिस बंदे ने आपको अभी ऐसे टी ट्वेंटी लीग जिताई है सनराइजर्स को, सनराइजर्स ईस्टर्न केप एसईसी, तो फिर तो वो तो प्लेयर बढ़िया ही है ना यार। हेड की तरफ आते हैं, बासठ, उन्नीस, इकतीस, इक्कीस, एक सौ दो रन, नवासी रन, एक रन, तेरह रन, अट्ठावन रन और अड़तालीस रन। फिर हम जाते हैं अभिषेक शर्मा की तरफ, बत्तीस, तिरसठ, उनतीस, सैंतीस, सोलह, चौंतीस, छियालीस, इकतीस, पंद्रह, बारह, ग्यारह, लगातार इनकी परफॉर्मेंस बहुत डाउन आ गई। मयंक अग्रवाल लेके आए पिछले मैच में पांच रन पे आउट हो गए, बोल्ड हो गए। कंबोज ने बोल्ड मारा था। नीतीश रेड्डी, ये बंदा अच्छा खेलता है, चौदह रन, पहले मैच में इतना इंप्रेसिव नहीं था, लेकिन उसके बाद देखो चौसठ रन एक विकेट, सैंतीस रन दो विकेट, तेरह रन पंद्रह रन, छिहत्तर रन जीरो विकेट, बीस रन जीरो विकेट, दो ओवर तो पिछले मैच में करा ही दिए थे। अच्छी बात क्या है, नीतीश रेड्डी को एक दो ओवर तो दिए ही जा रहे हैं अब। अब हम आते हैं क्लास एट पे। टूर्नामेंट बड़ा गजब स्टार्ट हुआ, तिरसठ, अस्सी, चौबीस, दस, नौ, सड़सठ, पंद्रह, सात, बीस, बयालीस। पिछले मैच में सिर्फ दो रन पे बोल्ड हो गए पीयूष चावला की गेंद। मार्को एंसन को ये लेके आए, पिछले मैच में एक विकेट सत्रह रन, उससे पहले चार ओवर में चौवालीस रन जीरो विकेट, इधर भी जीरो विकेट और एक रन। तो परेशानी क्लियरली नजर आ रही है। अगर आपको मार्को एंसन की जगह कोई लेफ्टी खिलाना है तो जयदेव उनत, उनदकट खिला के आप मार्को को बाहर निकालो, अपनी टीम में मार्करम को डालो, और इधर से ये सनवीर सिंह को क्यों बेमतलब खिलाया, बाहर करो और लेके आ ये उनदकट। हालांकि मैं मानता नहीं उनदकट बहुत अच्छा बॉलर है, बट मार्करम को भी तो फिट करना है टीम में। शहबाज अच्छा कर रहे हैं, सोलह रन एक विकेट, बाईस रन एक विकेट, अठारह रन एक विकेट, चौदह रन, फिफ्टी नाइन रन, चालीस रन, सात रन, पिछले मैच में दस रन और एक ओवर कराया, विकेट लेस गए। अब्दुल समद तीन, उन्नीस, दस, सैंतीस, पच्चीस, उनतीस। पैट कमिंस, कमिंस ने तो पिछले मैच में क्या गजब ढाया भाई, पैंतीस रन चार ओवर, पैंतीस रन देके एक विकेट और एक मेडन, इतने पॉइंट्स देना। और मैंने आपको बताया था भैया कितने बड़े की प्लेयर हैं पिछले मैच के। उससे पहले इनका टूर्नामेंट लगातार अच्छा जा रहा है, विकेट कहीं ना कहीं निकाल ही रहे। सनवीर को जाने देते हैं। भुवी की तरफ देखते हैं, पिछले मैच में क्या इकोनॉमिकल स्पेल डाला, सिर्फ चार ओवर में बाईस रन देके एक विकेट लिया। इधर तीन विकेट लेके गए थे आरआर के खिलाफ, उससे पहले आउट ऑफ फॉर्म थे, लेकिन अब अपनी फॉर्म को वापस ले आए हैं भुवी, जो बात है। नटराजन देखो तीन विकेट एक विकेट, एक विकेट एक विकेट, चार विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट जीरो विकेट। नटराजन का पिछला मैच बड़ा फ्लॉप गया था। अब इनकी स्ट्रेटेजी क्या है, भुवनेश्वर और पैट कमिंस ये आपको पावर प्ले में बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे। छठा ओवर डालते हैं टी नटराजन, उसके बीच में अगर कोई ओवर कराने आएगा तो सामने वाली टीम में राहुल और कुलकर्णी और स्टोइनिस, हो सकता है एक आधा ओवर आप यहाँ पे शहबाज अहमद से पावर प्ले में ही देख लें। मार्को एंसन खेले तो वो भी पावर प्ले में आएंगे, वरना डेथ में नटराजन, भुवी और कमिंस अपने स्पेल खत्म करते हुए नजर आ जाएंगे। जो एक दो ओवर डालेगा वो रेड्डी अन्ना डालेगा, मतलब नीतीश रेड्डी है। अब हम जरा ये भी तो देख ले इस मैदान पे कौन कैसा खेलता है। देखो कभी नहीं खेलने ट्रेविस हेड एलएसजी के खिलाफ, ये पहली बार होगा। इनके देखिए पांच मैच में एक सौ बयासी रन, चौंतीस की एवरेज है इस मैदान पे, जो अपने आप में ही दर्शाती है कितना बड़ा प्लेयर है हेड, और यह सब जानते हैं। दो मैच में बीस रन एक विकेट है हेड टू हेड रिकॉर्ड्स में एलएसजी के खिलाफ अभिषेक शर्मा के, और इस मैदान पे एक सौ तिरासी रन दो विकेट ये ले जा चुके हैं। मयंक अग्रवाल अगर खेलते हैं तो स्टैट सुन लो, चौबीस की एवरेज रखते हैं इस मैदान पे, और हेड टू हेड में दो मैच में सिर्फ और सिर्फ तैंतीस रन है। मैं चाहूंगा कि आज अभिषेक शर्मा की फॉर्म वापस आए और मुझे लगता है अभिषेक शर्मा आज मारेंगे, क्योंकि सामने वाली टीम में वो जो बॉलिंग लाइनअप है ना वो थोड़ा ज्यादा कमजोर है। नीतीश रेड्डी इस मैदान पे चार मैच में तीन सौ एक सौ तीन रन और की प्लेयर क्यों? क्योंकि ये आज आपको बॉलिंग कराते हुए दिखेंगे अगर मार्को एंसन नहीं खेलता है तो। क्लासेन एक मैच खेले थे, सैंतालीस रन बनाए थे, दस मैच में तीन सौ तिरानवे रन, तिरसठ की एवरेज है इस मैदान पे। आज बड़ा स्कोर आ रहा है क्लासेन के बल्ले से, पहले ही बता रहा हूं, बाद में मत बोलना। मार्को एंसन इस मैदान पे पांच मैच छह विकेट सोलह रन। और जब आगे की तरफ हम बढ़ते हैं तो हम पहुंचते हैं अब्दुल समद पे, तीन मैच अट्ठावन रन, इस मैदान पे नौ मैच एक सौ नौ रन, छत्तीस की एवरेज के साथ। तो अब्दुल समद के लिए मैदान अच्छा है और फिनिशिंग टच अच्छा देके चले जाते हैं। शहबाज तीन मैच खेले थे, जीरो विकेट थे, पांच मैच अट्ठावन रन तीन विकेट एलएसजी के खिलाफ, ओ सॉरी इस मैदान पे एलएसजी के खिलाफ इनका कोई विकेट नहीं है। पैट कमिंस देखते हैं आज कैसा खेलेंगे, आठ मैच में आठ विकेट है इस मैदान पे। भुवी तीन मैच में अभी तक सिर्फ एक बार ही विकेट ले पाए हैं एलएसजी के खिलाफ, जो परेशानी का सबब है। इस मैदान पे इनके 47 विकेट हो गए। लेकिन टी नटराजन देखिए आप, दस मैच में बारह विकेट इस मैदान पे, हेड टू हेड में दो विकेट। कहीं ना कहीं बॉलिंग अब इनकी भी परेशानी का सबब बनता जा रहा है, क्योंकि पिछले मैच में जब तीन विकेट अर्ली गिरा लिए थे मुंबई इंडियंस के खिलाफ तो ये मैच हार गए। देखो जब लास्ट टाइम ये लोग भिड़े थे तो मैं आपको बताता हूं क्या हुआ था। एक सौ बयासी रन बनाए थे एसआरएच ने, ओपनिंग करी थी अनमोल प्रीत सिंह और अभिषेक शर्मा ने, छत्तीस सात बीस, मार्करम के अट्ठाईस रन थे, सैंतालीस रन मारे थे एनरिक क्लासेन ने, जो मैंने अभी आपको हेड टू हेड स्टैट दिखाया था। यहां से विकेट लेने वाले बॉलर्स कौन थे? युद्धवीर सिंह एक, क्रुनल पांड्या को मिले थे दो विकेट इस मैच में, एक आवेश खान, एक यश ठाकुर, एक अमित मिश्रा जी। और यहाँ पे चेस करने आते हैं, दो रन पे आउट हो जाते काइल मेयर्स, उनतीस रन पे आउट हो जाते क्विंटन डीकॉक। अब पता किसने रन मारे? आप देखिए प्रेरक मानकड़ ने चौसठ रन, स्टोइनिस ने चालीस रन और लगे हाथ पूरन आता है। ये मैच क्लियरली जीत रही थी एसआरएच, लेकिन पूरन के तो ढंग ही अलग होते हैं, चार छक्के मार दिए, तेरह गेंद में चवालीस रन ठोक गया। उन्नीस पॉइंट दो ओवर में चेज हो गया, एक सौ पचासी रन। विकेट लेने वाले बॉलर्स, एक मिला फिलिप्स को, एक मिला मार्कंडे को और एक मिला अभिषेक शर्मा को। ये हुआ था इस मैच में, तो क्लियर हो गया है। आज हो सकता है यार मार्को एंसन की जगह ये ग्लेन फिलिप्स को ले आए, क्योंकि ऑफ स्पिन भी करता है, डेथ में वो भी मिल जाएगा। लेकिन ऑफ स्पिनर तो मार्करम भी बहुत बड़ा है, पता नहीं क्या कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं यार। खिलाओ उसे, उससे बॉलिंग कराओ, पर आप गलत कर रहे हैं या सही कर रहे हैं? अगर आप गलत नहीं कर रहे तो जल्दी से सही कर लीजिए। चैनल को करके सब्सक्राइब, बेल आइकन को करके प्रेस। मैं आपको सारी इंफॉर्मेशन देता हूं हर मैच की, ऐसी कोई चीज नहीं है जो आप मेरी वीडियो देखने के बाद समझ ना पाए। मैं हर चीज आपसे शेयर करता हूं। जब भी मैं आपको बोलता हूं कि वीडियो देख के जाया करो, predictions आपके काम आएंगी, ये चीजें आपको बहुत हेल्प करके जाएंगी। तो जब जब आप ऐसा करेंगे आपको बहुत ज्यादा यहाँ पे फायदा मिलेगा। तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना और वीडियो को लाइक भी जरूर कर देना, क्योंकि तभी तो मजा आएगा। और सवाल की तरफ चलते हैं, क्या रहने वाला है आज का सवाल? क्लियरली बहुत आसान सा सवाल कर देता हूं मैं आपके लिए। आज आपको बताना है कौन सा बैट्समैन होगा हाईएस्ट स्कोरर, उसका स्कोर और पॉइंट्स बताने। देखो मेरे को लगता है आज हेनरिक क्लासेन है आज का हाईएस्ट स्कोरर।
और कितने रन मारेगा? ये मारेगा आज 73, ये मुझे ऐसा लगता है। और MyMaster11 पे पॉइंट्स देके जाएगा कितने, 103। क्यों? क्योंकि कीपिंग भी तो करता है। तो ये है मेरा जवाब। जिन तीन लकी विनर्स का जवाब सही होगा वो लेके जाएंगे कितने, तैंतीस हजार तीन सौ तैंतीस रुपए। मेरा जवाब सही हुआ तो पहला विनर मैं ही हो जाऊंगा, क्योंकि सबसे पहले मैंने जवाब दिया है, आपने नहीं। Fan attendance time, orange army को सपोर्ट कर रहे हैं तो ऑरेंज हर्ट तो बनता है ना जनाब, एक ऑरेंज हर्ट बना दीजिए ऑरेंज आर्मी के लिए। और अगर आप कर रहे हैं सपोर्ट LSG को तो आपकी तरफ से बनता है एक पर्पल हर्ट, क्योंकि थोड़ा ग्रीन करते हैं, चलो ग्रीन हर्ट। दिखाओ अपनी फैन फॉलोइंग, किसको कर रहे हो सबसे ज्यादा आप सपोर्ट आज के मैच में, वो हमें पता चल जाएगा कुछ देर में। चलो मैचअप्स हो जाए, लेकिन उससे पहले हम देखते हैं इस मैदान पे और हेड टू हेड में कौन चलता है। देखो हेड टू हेड में केएल राहुल, निकोलस पूरन के रिकॉर्ड्स काफी ज्यादा ठीक है, इस मैदान पे भी ठीक है, क्रुणाल पांड्या के भी ठीक है। तो ये तीन में से कम से कम दो आपको ग्रैंड लीग में नजर आ रहे हैं। मेरा मानना है केएल राहुल के लिए पिच अच्छी रहेगी तो बैटिंग में आपको बहुत ज्यादा मदद मिलेगी। फिनिशिंग रोल एक निभा सकते हैं पूरन, क्योंकि बहुत दिन से बल्ला फ्लॉप चल रहा है और सामने वाली बॉलिंग ऐसी है जिसे पूरन मार सकते हैं। आज बनेंगे, आज फिर से 400 रन बनते हुए नजर आ रहे हैं मुझे। और क्रुणाल पांड्या को अगर मैं देखूं तो मैदान पे अच्छा कर लेते हैं, और पिछली बार आपको याद होगा दो विकेट लेके आए, जो मैंने अभी आपको पिछला मैच दिखाया। वहीं हैदराबाद की तरफ से क्लासेन की तरफ से बड़ी पारी, कमिंस की तरफ से अच्छा स्पेल और टी नटराजन की तरफ से यॉर्कर्स। ये तीनों चीजें आपके बहुत काम आएंगी। देखो टीम बनाते हो, predictions फॉलो करते हो, हर चीज करते हो, इससे ज्यादा आपको कोई नहीं बता सकता जितना मैं आपको हर चीज डिटेल्स में बताता हूँ, ठीक है, इसे समझा करो। प्लस अपनी प्रिडिक्शन भी डालता हूँ और मैचअप्स भी लेके आता हूँ। अब आप देखिए ट्रेविस हेड को एश्टन टर्नर ने दो बार आउट किया है, तो क्या एश्टन टर्नर को खिलाया जा सकता है ये सोच के कि ऑफ स्पिन ऑप्शन हमें मिलेगा, लेकिन फिर तो वो तो हुड्डा भी है। स्टोइनिस की चौदह गेंद में सत्ताईस रन है, एक बार आउट हुए हेड, और क्रुणाल पांड्या ने भी इन्हें एक बार आउट किया है। मयंक अग्रवाल क्रुणाल पांड्या को बहुत मारते हैं पर दो बार आउट भी हैं और दो बार स्टोइनिस ने भी इन्हें पवेलियन भेजा। एडन मार्करम, क्रुणाल पांड्या ने इन्हें तीन बार आउट किया आठ गेंदों में, तीन बार, बहुत बड़ी बात है। और नवीन उल हक ने एक बार आउट किया लेकिन तेरह में छब्बीस खाने के बाद। वहीं त्रिपाठी जी को क्रुणाल पांड्या ने तीन बार आउट किया और दो बार आउट किया रवि बिश्नोई ने। एक चीज क्लियर होती है, क्रुणाल पांड्या बहुत बड़ा की प्लेयर है आपकी ग्रैंड लीग के लिए। यही मैं बता देता हूं, जीएल में जरूर जरूर क्रुणाल पांड्या को आपको रखना है बहुत सारे कॉम्बिनेशंस में, सिर्फ और सिर्फ स्टैट्स के बेसिस पे। ये समझा करो। देखो ग्रैंड लीग भी जीतनी है, स्टैट्स भी फॉलो नहीं करने, कैसे चलेगी बात। अब हम आते हैं LSG के बैटर दीपक हुड्डा को उनदकट ने दो बार आउट किया है और एक बार आउट किया शहबाज ने। वहीं केएल राहुल को भुवनेश्वर ने सिर्फ एक बार आउट किया और देखिए भुवनेश्वर को कितना मारा, अट्ठानवे रन। उनदकट ने एक बार आउट किया तिरसठ में एक सौ बारह खा के, और पैट कमिंस ने उनतीस में उनतालीस खा के एक बार आउट किया। मार्कस स्टोइनिस उनदकट के खिलाफ दो बार आउट हो चुके हैं और भुवनेश्वर के खिलाफ भी दो बार आउट हुए हैं।
क्रुनल पांड्या, उमरान मलिक ने इन्हें एक बार एक बार भुवनेश्वर कुमार ने, एक बार जयदेव उनादकट ने पवेलियन के रास्ते दिखाए और पड्डीकल तो आज खेलेंगे ही नहीं और इन्हें तो खिलाना भी नहीं चाहिए। मैं तो ये सोच के हैरान हूँ कि अब इन्हें अगला टूर्नामेंट मिलेगा या नहीं मिलेगा। देखो मार्को येंसन अगर आज खेलता है तो मेरे लिए की प्लेयर बन जाता है। क्यों? क्योंकि इतने टाइम से तो परफॉर्मेंस आई नहीं। अगर आज खिलाया तो ये सोच के परफॉर्म करेगा या तो मैं करूंगा या मैं मरूंगा। और मैं उन प्लेयर पे बहुत विश्वास करता हूं जो करो या मरो में विश्वास रखते हैं, जैसे हम या तो करेंगे या मरेंगे, बीच में कुछ नहीं करते। अभिषेक शर्मा का सिलेक्शन अब गिरने लगा है, चौरासी परसेंट पे आ गया। आप देखेंगे और ज्यादा गिरेगा अगर ये परफॉर्म नहीं करते, लेकिन मैं मान के चलता हूं कि आज इनके बल्ले से कम से कम तीस रन आतिशी पारी के साथ आने चाहिए और अच्छे खासे पॉइंट्स आपके बैग्स में आने चाहिए, मतलब आपकी टीमों को अच्छा पॉइंट देंगे ये। मार्कस स्टोइनिस अब ये बन चुके हैं मेन बॉलर इन टीम के। पावर प्ले में आपको बॉलिंग कराते हुए दिखते हैं, आपको मिडल ओवर फेज में दिख जाते हैं और अगर अच्छा स्पेल कर रहे हैं तो डेथ में भी आके करते हैं। बैटिंग इनकी बहुत ज्यादा निखर रही है जब से इन्होंने चेन्नई के खिलाफ सैकड़ा मारा है, तो वहां से मैं जब से देख रहा हूं मैं फैन हो चुका हूं दोबारा से मार्कस स्टोइनिस का, और इसलिए आपको सजेस्ट करूंगा ऑलराउंडर सिलेक्शन में छोड़ना मत और ना ही कीपर में छोड़ना हमारे केएल राहुल भैया को। राहुल क्लासेन बहुत हाई चांसेस है, दोनों ड्रीम टीम का पार्ट होने वाले हैं। और फिर आते हैं नवीन उल हक। एलएसजी अगर पहले बॉलिंग करे, आप परसेंटेज देखिए बासठ परसेंट। अगर एलएसजी पहले बॉलिंग करती है तो एकमात्र बॉलर बता रहा हूं जो विकेट लेने का माता रखता है वो है नवीन उल हक। बाकी दूसरे से मुझे कोई उम्मीद नहीं है और बिश्नोई से भी अब खास उम्मीद नहीं रही क्योंकि ये पिच बिश्नोई के लिए अच्छी नहीं है। सीबीसी में ये तीन सबसे सेफेस्ट ऑप्शन है और मुझे लगता है इन्हीं में से आपको कोई ग्रैंड लीग का सी दिखता हुआ नजर आएगा। केएल राहुल से थोड़ी ज्यादा उम्मीदें हैं क्योंकि इनका बल्ला आज नहीं बोलेगा तो कब बोलेगा। हेड तो यार देखो कैप्टन क्यों, क्योंकि ये बंदा अगर छह से आठ ओवर खेल जाता है आज तो ये टिका देगा फिर से पचास रन। देखना आठ ओवर के अंदर ये फिफ्टी मार देगा अगर आठ ओवर तक इसने बैटिंग कर ली। वीसी में पैट कमिंस अगर पहले बॉलिंग कर रही होगी एसआरएच की टीम, मार्को एंसन अगर खेलता है तो वीसी ट्राई कर लेना, और अगर फर्स्ट बैटिंग करे या चेस करे निकोलस पूरन बेहतरीन वाइस कैप्टन, क्योंकि आज इसका बल्ला बोलेगा ही बोलेगा। दोनों को एक बार कंपेयर कर लेते हैं। मजे की बात सुनोगे, तीन मैच आज तक जितने खेले गए तीनों के तीनों एलएसजी जीती है और हैदराबाद ने अभी तक खाता भी नहीं खोला है। तो ये जो एडवांटेज है ये है किसके पास, एलएसजी वालों के पास। अब कंपेयर कर लेते हैं दोनों टीम्स को। इधर से मुझे लगता है ट्रेविस हेड, अभिषेक शर्मा फिर से एक ताबड़तोड़ पारियां खेलने वाले हैं। अभी तक बहुत देर दिनों तक मैंने इन्हें फ्लॉप कराया, लेकिन आज मुझे लगता है चलेंगे। हेनरी क्लासेन एक बेहतरीन फिनिश देंगे अपनी टीम को। नीतीश रेड्डी फिर से एक एवरेज इनिंग्स भी खेलेंगे और आपको इतने पॉइंट्स देंगे कि ड्रीम टीम में दिख जाए। बॉलिंग में भुवनेश्वर कुमार से ज्यादा मुझे आज टी नटराजन पे भरोसा है, पैट कमिंस पे भरोसा है।
और मार्को खेलते हैं तो मार्को, वरना एडन मार्करम को जरूर रख लेना टीम में अगर दोनों में से कोई एक आता है। इधर से केएल राहुल स्टोइनिस के बल्ले से आपको बड़े रन दिखेंगे, साथ ही साथ निकोलस पूरन भी आपको एक अच्छा स्कोर करके देंगे। अब यहां फंसते हैं बॉलिंग में, तो आपको एक एक्सपेक्टर दे देते हैं जो हो सकता है क्रुनल पांड्या, और बॉलिंग में नवीन उल हक। ये मैच जीतने की प्रबल दावेदार है सनराइजर्स हैदराबाद, और जैसे मैंने कल डीसी को विन कराया था और बहुत मोटा कमाया था, मैं आज आपको सजेस्ट करूंगा कि आप हैदराबाद के साथ जा सकते हैं, लेकिन एक समझदारी करनी है। हैदराबाद के साथ जब भी बैठे और जैसे ही हैदराबाद फेवरेट आ जाए तो आपको करना है कैश आउट, मतलब एग्जिट। एग्जिट ले लेना, अपने शेयर्स को सेल कर देना ओपिनियन में जाके, तभी तो फायदा होगा, वरना कैसे कमाओगे। MyMaster11 ऐप खोल लेता हूं मैं, जहां पे आप ओपिनियन भी कर सकते हैं, फैंटेसी भी खेल सकते हैं। अब आप मेरी बात एक ध्यान से सुनोगे, बहुत ध्यान से सुनना। देखो सनराइजर्स हैदराबाद और एलएसजी का मैच है। अब एक और चीज सुनो, यहाँ पे चल रहा है लीडर बोर्ड, कोई दूसरा ऐप नहीं है, पूरे आईपीएल में देख लिया होगा जो आपको लीडर बोर्ड दे रहा होगा, कोई नहीं देगा, लीडर बोर्ड दे ही नहीं रहे, क्योंकि अब ऐप के पास पैसा नहीं बचा। क्लियर बात बता रहा हूँ, जब से जीएसटी टैक्स आया इन पे बहुत पैसा है, जब तक ये बांट रहे हैं उसका फायदा उठा लो। जीएसटी विनर निकालते हैं, जीएसटी वेवियर निकालते हैं, और वेवर के साथ साथ आपको बहुत सारे एडवांटेज है। अब यहाँ पे दो सी बहुत कम है, वो दो सी क्या है, कमीशन, कंपटीशन, दोनों बहुत कम है यहाँ, तो उस चीज का फायदा उठाइए और खेलिए MyMaster11 पे, डाउनलोड करिए। नीचे मैंने लिंक डाल रखा है, नीचे मतलब डिस्क्रिप्शन में, और कमेंट सेक्शन में भी मैंने पिन किया हुआ है। डाउनलोड करो, खेलना चालू करो। देखो यहाँ पे बोला ना, कमीशन कंपटीशन दोनों कम है, और जब कंपटीशन कम है तो पैसा जीतो। कीपर तीनों रख रहा हूं मैं, पूरन, राहुल, क्लासेन, बल्लेबाजी की विकेट रहने वाली है, जो ज्यादा मारेगा जीतेगा। हेड शर्मा दो बैट्समैन रख रहा हूं और तीसरे की मुझे जरूरत नहीं है। मार्करम खेला तो टीम में डाल दूंगा। ऑलराउंडर में स्टोइनिस, नीतीश कुमार, और अभी रुको बॉलर्स में चलते हैं, पैट कमिंस, नटराजन, इन दो के अलावा कोई नहीं ले रहा। ऑलराउंडर में क्रुनल पांड्या डाल दूंगा, और एक और बैट्समैन ऐड करूँ तो कौन सा कर सकते हैं यार, अब कोई है ही नहीं अच्छा, तो बचता ही नहीं। तुम मार्को एंसन डाल दो टीम में, वरना एलएसजी अगर पहले बॉलिंग करे तो हम इसको क्या बोलते हैं, नवीन उल हक को डाल देंगे। सीवीसी मेरे लिए तो बहुत आसान है आज बनाने। देखो मेरा क्लियरली सी जो रहने वाला है स्टोइनिस है, मैं किसी दूसरे में चेंज ही नहीं करने वाला, ये मेरा कैप्टन है। वाइस कैप्टन में हेड राहुल में से किसी भी एक को बना लो, बहुत पॉइंट मिलेंगे। मैं राहुल सजेस्ट करूंगा, रिलायबल है, मतलब इस पे ज्यादा भरोसा कर सकते हैं। देखो वैसे तो मेरी यही टीम रहने वाली है, हंड्रेड परसेंट यही टीम है, लेकिन मैंने आपको क्या बताया था, लाइनअप के बाद एक चेंज हो सकता है, वो क्या होगा टेलीग्राम पे ही बता पाऊंगा, क्योंकि जब लाइनअप आएगा तभी तो बताऊंगा, उससे पहले कैसे बताऊं। चलो तो टेलीग्राम चैनल सब ज्वाइन कर लेना। वीडियो को अगर अभी तक आपने ये नहीं किया है जिसे बोलते हैं लाइक, तो अब कर दीजिए लाइक, कमेंट करना शुरू कर दीजिए, गिव अवे में करें पार्टिसिपेट, और टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करना है। टॉस के बाद सारी अपडेट वहां पे आएंगी, और फिर हम मिलेंगे टॉस के बाद।